Hello friends, mai Hu Rajan और आप देख रहे हैं हमारा चैनल tailoring guruji. एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। आज बात करेंगे एक simple kurti cutting की, जिसका लंबाई है छत्तीस इंच का, चेस्ट तैंतीस इंच, कमर तीस इंच, शोल्डर साढ़े चौदह इंच है, बॉडी नाप पर सामने का गला सात, पीछे गला सात इंच का, दोनों बराबर है। हिप इसमें लिखना भूल गया था, जो है छत्तीस इंच का, ठीक है। यहाँ पर देखिए बात करेंगे इस कुर्ती की कटिंग को, तो आज मैं इसको कपड़े पर नहीं बता रहा हूँ, आप लोगों को पूरा पेपर पर काट करके बताऊँगा। तो ये देखिए, आज की कटिंग के लिए मैंने ये ब्राउन पेपर शीट लिया हुआ है, जिसमें मैं आप सभी लोगों को कटिंग करके बताऊंगा। ये वही शीट है जिसमें हम पेपर कटिंग्स बना करके आप लोगों को भेजते हैं, चाहे आप अमेज़ोन से ख़रीद रहे हैं या पर्सनल ऑर्डर्स कर रहे हैं, यही पेपर से आप लोगों को मिलता है। और एक सुझाव आप सभी लोगों से चाहूँगा मैं, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप सभी मुझे ज़रूर बताइएगा कि आगे की वीडियोस जो कटिंग की मैं बनाऊँगा वो डायरेक्ट कपड़े पर काट करके बताऊँ या फिर पेपर पे काट के बताऊँ। बहुत से लोगों की डिमांड है कि सर आप पेपर पे काट के बताइए, कपड़ा हमसे ख़राब हो जाता है, क्योंकि बिगिनर्स काफ़ी जुड़े होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे simple kurti cutting करने के लिए आपको यहाँ पर लगाना होगा एक निशान, बिल्कुल सीधा, ये इस तरह से, ठीक है। ये निशान थोड़ा छोड़ करके लगाना है ताकि नीचे और ऊपर दोनों पेपर बराबर आपका रहे। एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना भूल गया कि ये जो पेपर है इसको हमने डबल फोल्ड करके रखा हुआ है, ठीक है। ये ध्यान दीजिए ताकि हम सामने और पीछे का पल्ला एक साथ कर सकें कटिंग। मैं एक तरह से आप समझिए कि फर्मा बनाने के लिए बता रहा हूँ आप लोगों को कि कैसे फर्मा बनाते हैं कुर्ती का। और कटिंग सिखाने के साथ साथ मैं आप सभी लोगों को पेपर कटिंग्स भेजता भी हूँ, तो अगर आप मंगाना चाहते हैं तो डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है उस पर मंगा सकते हैं। अट्ठाईस से लेके बयालीस इंच चेस्ट तक का ये कॉलर वाले कुर्ती का पंजाबी ड्रेस का ये पूरा सेट है, इसको आप ऑर्डर कर सकते हैं। इसकी कीमत तेईस सौ निन्यानवे रुपये की है। और सिंपल कुर्ती ये जो है अट्ठाईस से बयालीस आठ साइज़ का, तो ये भी आप मंगा सकते हैं, जो कि अमेज़ोन पे काफ़ी चल रहा है ये पैकेट दोनों। तो आप अमेज़ोन से ऑर्डर ना करके डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है उस पर whatsapp करके ऑर्डर करें, कैश ऑन डिलीवरी आपको वहाँ पर भी मिल जाएगी। और अगर आप इस वीडियो को देख करके ऑर्डर करते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो जो कटिंग मैं अभी आप लोगों को बता रहा हूँ वो पूरा आठ तरह का फर्मा, सामने पीछे पल्ला, आस्तीन, गले का सेट वगैरह सब उसमें दिया गया है। उसकी अनबॉक्सिंग और कटिंग का पूरा पैकेट मैंने आप लोगों को दिखाया भी था। तो यहाँ देखिए ये दो निशान लगाए क्यों गए, इसके बारे में आज की ये वीडियो थोड़ा डीपली मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो जो लोग जल्दबाजी में देखना चाहते हैं वो ये वीडियो छोड़ करके जा सकते हैं, क्योंकि मैं आराम से आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो थोड़ा समय लगेगा। सब्र के साथ आपको ये वीडियो देखनी है और कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताना है, प्लस लाइक भी करना है वीडियो को। दो निशान, ये दो निशान क्यों लिए गए? सबसे पहला वाला जो निशान है इसको मैंने बताया कि आप नीचे और ऊपर दोनों का पेपर जो है वो बराबर रहना चाहिए, जिसके लिए हम एक बिल्कुल सीधा निशान लेते हैं। ये चीज़ आप ध्यान में रखोगे। उसके बाद हमने हाफ इंच नीचे एक और निशान लिया है। ये निशान इसलिए लिया गया फ्रेंड्स क्योंकि पीछे का पल्ला आपका हाफ इंच बड़ा रहेगा और सामने पल्ला हाफ इंच छोटा रहेगा। ये बिल्कुल क्लियर है। इसके बाद हम बात करेंगे सीधा शोल्डर की।
शोल्डर बॉडी मेजरमेंट में कितना है, साढ़े चौदह इंच। ये चीज़ थोड़ा ध्यान देना। बॉडी मेजरमेंट में साढ़े चौदह है, इसका मतलब ये नहीं कि साढ़े चौदह का हाफ करके हम सीधा सीधा सवा सात पे निशान लगा देंगे, ऐसा नहीं होगा। आपको देखना पड़ेगा कि आप पीछे गला कितना ले रहे हैं। पीछे गला जैसे सात इंच है, उस हिसाब से यहाँ पर आप गले को कम करेंगे और कम करके निशान लगाएंगे छः इंच पर, ठीक है। मतलब ये सीधा सीधा सवा इंच कम हो गया। यहाँ पर भी यही निशान आपको छः इंच का लगाना है। ये दो निशान लग गए। फिर ये दोनों निशान आपको इस तरह से मिला देना है। यहाँ पर मिलाने के बाद बात आती है सूट का आर्म होल लेने की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आर्म होल का निशान जो हम लगाएंगे ना वो छत्तीस के अकॉर्डिंग लगाएंगे साढ़े पाँच इंच पर। क्यों लगाएंगे साढ़े पाँच के हिसाब से, ये भी मैं आप लोगों को अभी समझा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। ये इस तरह से साढ़े पाँच का निशान और फिर इसको सीधा इस निशान को हमें आगे बढ़ाना होता है। लेकिन उसके पहले भी बहुत सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखनी है, तो वो बाद में हम डिस्कस करेंगे। पहले मैं यहाँ पर बता रहा हूँ गले के बारे में और आर्म होल के बारे में। तो जैसे गले की बात करें, सूट में नॉर्मल जितने भी हम सूट बनाते हैं उसमें गला हम लेते हैं फ्रेंड्स ढाई इंच का। तो ढाई इंच का यहाँ पर गले का निशान, लेकिन उससे पहले यहाँ पर जैसे हम निशान लगाते हैं उससे पहले हमें यहाँ पर थोड़ा सा शोल्डर डाउन करना चाहिए, हाफ इंच, ये इस तरह से डाउन। क्यों? क्योंकि पीछे गला डीप है, सामने का पल्ला अलग से और पीछे पल्ला अलग से। ये देखिए दोनों अलग अलग कलर्स में मैंने समझा दिया। पीछे पल्ले को भी डाउन किया गया है और सामने पल्ले को भी। क्लियर है ये बात। अब गले का मेजरमेंट लेना है, जो कि चौड़ाई इसकी होगी ढाई इंच की। ये ऐसे यहाँ पर जैसे नीचे हम लेंगे ढाई इंच, आप नॉर्मल निशान लगाओगे, थोड़ा फैलाव देना तो पौने तीन का लगाओगे। और फिर ये निशान आपको बराबर इस प्रकार से मिला लेना है और गले को नापना है। सात इंच का आपको गला चाहिए, ये इस तरह से नाप लेना, सात इंच का निशान। उसके बाद यहाँ पर आपको गले का शेप दे देना है। सामने गला आजकल सूट में बहुत सारे डिज़ाइन बनते हैं फ्रेंड्स। पैकेट में भी मैंने आठ तरह का डिज़ाइन आप लोगों को दिया है, जिन लोगों ने पेपर कटिंग्स को ऑर्डर किया या ऑर्डर करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे मैं नॉर्मली पान गले का शेप आप लोगों को समझा रहा हूँ। तो ये देखिए, ये इस प्रकार से पान गले का जो शेप है वो ड्रॉ होता है, ये ऐसे, ठीक है। डबल फोल्ड में पान गला ऐसे ही दिखता है, सिंगल फोल्ड में सिंगल पीस जब हम देखते हैं पान गले को तो काफ़ी खूबसूरत लुक उस गले का होता है। ये बात हो गई गले की। अब यहाँ पर देखना, सामने और पीछे गला दोनों बराबर है तो एक ही बार में आपका काम चल जाएगा, अलग-अलग आपको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नहीं तो फिर अलग-अलग के लिए भी मैंने इस चैनल पे एक्सप्लेन किया है। अब बात करते हैं आर्म होल की। सिंपल ड्रेस है, पीछे गला डीप है, यहाँ पर आपको आर्म होल डाउन करना होगा हाफ इंच।
ये इतना, ठीक, ये इस प्रकार से डाउन कर दिए। ये चीज़ें आपको बहुत बारीकी से ध्यान में रखनी है। पेपर कटिंग्स लोग क्यों ऑर्डर करते हैं? क्योंकि यही सब छोटी-छोटी मिस्टेक्स हो जाती हैं लोगों से जो अच्छे से नहीं कर पाते, फिटिंग भी उनको हंड्रेड परसेंट चाहिए, तो कहीं ना कहीं मेहनत की बचत हो जाए, इसके साथ-साथ मिस्टेक ना हो, गलती ना हो, इसलिए लोग पेपर कटिंग्स को ऑर्डर करते हैं। तो जो लोग सीखना चाह रहे हैं वो लोग सीख भी सकते हैं, आप बिल्कुल आसानी से सीख सकते हैं। इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, मैं ढेर सारी चीज़ें आप लोगों को यहीं पर बता रहा हूँ। करना क्या है, हाफ इंच डाउन करने के बाद आर्म होल की पहली गोलाई एक इंच की दूरी से दी जाती है, ये चीज़ आप ध्यान देंगे, ये इस प्रकार से, ठीक है। दूसरी गोलाई वहाँ से पौन इंच की दूरी से दी जाती है, ये ऐसे, ठीक है। अब जैसे हमें गोलाई देनी है तो गोलाई देने के लिए अगर बात करें तो यहाँ देखना, पहली गोलाई जो है ये इस प्रकार से डाउन वाले निशान से जाएगी और बिल्कुल करीब से गोलाई देनी है, कोई बहुत ज़्यादा दूर से गोलाई नहीं देनी है, नहीं तो फिर आपका आर्म होल टाइट होगा। जितना करीब से दोगे उतना अच्छा है। और एक चीज़ मैं आप लोगों को लास्ट में आर्म होल के लिए और बताऊंगा, तो वो अभी नहीं बता रहा हूँ, उसको लास्ट में बताऊंगा। चेस्ट साइज़ वगैरह पूरा मेज़र करने के बाद ये इस प्रकार से गोलाई का जो शेप है उसको मैं पूरा क्लियर कर देता हूँ। ये ठीक है, ये बात हो गई आर्म होल गोलाई की। अब देखिए, अब बात करेंगे चेस्ट, कमर और हिप की। सिंपल सादा फॉर्मूला एकदम आसानी से समझा रहा हूँ, बिगिनर्स को ध्यान में रखते हुए, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, कहीं पर कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। उसके लिए क्या है देखो, सबसे पहले हम लेंगे इंची टेप, रखना है शोल्डर पे, ये देखो, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं, एक निशान हमको लेना है साढ़े चौदह इंच का। ये निशान आपको कभी चौदह लेना है, कभी साढ़े चौदह लेना है, कभी पंद्रह लेना है। ये कैसे लेते हैं इसके बारे में कभी विस्तार से मैं बात करूंगा, उसके लिए एक पर्टिकुलर वीडियो बनेगी। ये निशान क्यों? ताकि आपको मालूम हो कि कमर आपको कहाँ पे नापना है। दूसरी बात करते हैं हिप की। हिप हमको लेना है उन्नीस इंच पर, ये ऐसे, ये भी कभी उन्नीस, साढ़े उन्नीस, बीस, इसकी भी बात करेंगे कि हिप को कहाँ पर नापना चाहिए। ये भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक होगा, तो उसके लिए भी एक पर्टिकुलर वीडियो बनेगी। ये दो चीज़ें, हिप और कमर हो गया। अब बात करते हैं चेस्ट की। तो चेस्ट आपका कहाँ पर नापना है, ये जो आर्म होल के लिए हमने साढ़े पाँच का निशान लगाया ना, यहीं पर आपको चेस्ट नापना है, ठीक है। चलिए यहीं से शुरुआत करते हैं। चेस्ट है हमारा तैंतीस इंच का। स्टैंडर्ड लूजिंग फॉर्मूले के हिसाब से तीन इंच आपको लूजिंग देना होगा। अगर आपने बॉडी मेजरमेंट लिया है तो खासा ध्यान रखें, तीन इंच का आपको लूजिंग देना है, छत्तीस हो जाएगा, इसका चौथा हिस्सा होगा नौ इंच, ठीक। तो छत्तीस का चौथा हिस्सा लेंगे नौ इंच, और सिलाई मार्जिन जो हम देते हैं डेढ़ इंच का सूट में, वो डेढ़ इंच आपको देना है। अब बात करेंगे कमर। तीस इंच का कमर है, ठीक है। तो यहाँ पर भी तीन इंच का आपको लूजिंग देना चाहिए। ये एक नॉर्मल लूजिंग की मैं बात कर रहा हूँ, नॉर्मली टाइट फिटिंग जो लोग पहनते हैं, एकदम ही ज़्यादा टाइट पहनना है तो दो इंच का लूजिंग दोगे, बाकी तीन इंच कॉमन है। तो ये हो जाएगा तैंतीस इंच। अब तैंतीस का चौथा हिस्सा लेंगे कमर नापने के लिए, तो तैंतीस का चौथा हिस्सा कितना होगा, सवा आठ इंच। ये सवा आठ का निशान और डेढ़ इंच का यहाँ पर भी सिलाई मार्जिन कमर पे, ठीक। अब बात करेंगे हिप की, तो हिप इसमें है छत्तीस इंच का। तो हिप में जो लूजिंग देते हैं ना वो दो इंच का देते हैं हमेशा, किसी भी साइज़ के लिए दो इंच का लूजिंग दोगे। ये होगा अड़तीस इंच, छत्तीस में दो जोड़ने पे अड़तीस का चौथा हिस्सा लेंगे, ये होगा साढ़े नौ, ये हो गया। और हिप में जो हम सिलाई मार्जिन लेते हैं वो एक इंच लेते हैं किसी भी साइज़ में, इसको भी हमेशा ध्यान रखेंगे। अगर आपने दामन का नाप लिया है ठीक है, आपने दामन का नाप नहीं लिया है तब के केस में क्या करेंगे उसको भी बता रहा हूँ। लेकिन दामन से पहले यहाँ पे देखना आपको लेना पड़ेगा लंबाई। तो सूट की टोटल लंबाई कितनी है फ्रेंड, छत्तीस इंच की। यहाँ पर आपको निशान लगाना है छत्तीस इंच का, ये ऐसे, ये टोटल लंबाई का निशान हो गया। और फिर हम लेते हैं मार्जिन, तो यहाँ पे एक इंच का मार्जिन नीचे फोल्ड जो करते हैं चौक बनाने के लिए उसके लिए सीधा लेंगे स्केल से, ये इस प्रकार से, मार्जिन वाला निशान भी ऐसे। अब ये दोनों हो गया, तो यहाँ पे आपको दामन भी नाप लेना है। आपने दामन नापा है अच्छी बात है, नहीं नापे हैं तो जितना हिप है उतना ही दामन रख दोगे, वो कॉमन रहता है साइज चलेगा। अड़तीस का चौथा हिस्सा साढ़े नौ और एक इंच का यहाँ भी मार्जिन, हिप और दामन पे एक इंच का ही सिलाई मार्जिन लेना है। फिर क्या करेंगे, हिप से दामन को बिल्कुल स्ट्रेट एक सीधी स्केल से मिला लेना है, ये ऐसे, ठीक है। ये वाला निशान भी मिला लेते हैं। अब यहाँ आएंगे, यहाँ पर बात करेंगे हिप से कमर की, तो ये इस तरह से मिलाना है, ये कमर से चेस्ट। तो आई थिंक आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। मैं बहुत ही एक्सप्लेन करके आप लोगों को समझाने का प्रयास करता हूँ फ्रेंड्स। हो सकता है कुछ लोगों को बहुत ही बोरिंग लगता होगा क्योंकि इतना डिटेल कोई समझना नहीं चाहता। आजकल यूट्यूब पर आप सभी लोग जानते हैं बैकग्राउंड पे म्यूज़िक चल रहा है, उन वीडियोस को ज़्यादा पसंद किया जाता है, लोग एक्सप्लेन करना उतना पसंद नहीं करते। तो खैर उन सब चीज़ों से मुझे कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। जो लोग सीखना चाहते हैं वीडियोस को ध्यान से देखेंगे, नॉलेज आपको अच्छी मिलेगी। बेस्ट आप लोगों को यहाँ पे बुटीक लेवल का नॉलेज पूरा दिया जाता है, तो वीडियोस को ध्यान से देखिए, पूरा अंत तक देखा करिए ताकि कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं कहीं से, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो ये इस तरह का बनता है बेसिक फ्रेम simple kurti का। कर देते हैं इसकी फटाफट से कटिंग। तो यहाँ से करेंगे शुरुआत। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि ये पेपर डबल फोल्ड है, तो सामने और पीछे पल्ला अलग-अलग कटेगा।
यहाँ पर आर्म होल पे पीछे वाले निशान पे ही काटना है, ये ध्यान रखोगे थोड़ा सा। उसके बाद ये देखिए, ये है आपका सामने का शोल्डर, तो ये इतना छंट जाएगा। मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि शोल्डर आपका कम रहेगा और आर्म होल ये जो है अंदर वाले निशान पे छांटना है। तो ये दो चीज़ें खास ध्यान रखोगे। गले की अगर बात करें, आप इसको आसानी से काट सकते हो अगर काटना है तो। ये दोनों पेपर एक बराबर रख लेना, सामने और पीछे का, और फिर आप यहाँ पे इसको इस तरह से रख करके कटिंग कर सकते हो। काटना है तब की बात है, नहीं काटना है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर आप इस तरह से पेपर पे फर्मा बना के रखते हो तो हो सकता है आपको गला बाद में चेंज करना पड़े। सभी लोग पान गला तो नहीं बनवाएंगे, तो गले का फ्रेम भी आप काट करके रख सकते हैं, या जो लोग पैकेट ऑर्डर कर रहे हैं उन लोगों को तो उसमें सारी चीज़ें मिलती ही हैं, तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ी सी यहाँ पर बात करेंगे ये कट्स लगाने की, तो ये फिटिंग वाला कट लगाना, ये चेस्ट के लिए ध्यान देना बिल्कुल ज़रूरी है। ये ये चेस्ट के लिए हो गया। और यहाँ पे ये कुछ कट्स लगाने हैं आपको, जैसे ये कमर का, ये सिलाई करते वक्त ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है, मिला करके हमें साइड फिटिंग करना होता है, तो उसके लिए ये सब कट्स आपको लगाने हैं, ठीक है। तो I hope आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई हैं। थोड़ा सा बात करेंगे आस्तीन के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें अब सब कुछ ऐड कर दिया है, मार्जिन भी, सिलाई मार्जिन भी। तो केवल आपको डबल फोल्ड कपड़े पर एक सामने पल्ले को रखना है और फिर डबल फोल्ड कपड़ा लेना है, एक बार पीछे पल्ले को रखना है, और इस तरह से आप कटिंग करेंगे, बहुत ही आसान हो जाएगी आपके लिए कटिंग जब आप इस तरह से फर्मा बनाएंगे तो। आस्तीन की अगर बात करें, एक निशान बिल्कुल सीधा यहाँ पर भी लेना है, और सीधा निशान लेने के बाद जैसे ये नॉर्मली छत्तीस इंच चेस्ट का है, एक अनुमानित मैं आप लोगों को बता रहा हूँ आस्तीन किस तरह से बैठता है, क्योंकि मैंने मेजरमेंट आस्तीन का लिखा नहीं। आस्तीन का एक चीज़ आप हमेशा नोटिस करना, जो आस्तीन का आर्म होल है, आप छोटा आस्तीन बनाओ, बड़ा बनाओ, थ्री फोर बनाओ, आर्म होल एक ही रहेगा, वो चेंज नहीं होता। यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे लंबाई की। जैसे कॉमन हमें आस्तीन बनाना है चार इंच का, तो निशान लगाएंगे साढ़े चार का, हाफ इंच का मार्जिन लेना पड़ेगा, तो ये साढ़े चार का निशान हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे, इसको निशान बिल्कुल स्ट्रेट सीधा मिला लेना है। अब मिलाने के बाद जैसे गोलाई छत्तीस इंच चेस्ट, आस्तीन की गोलाई कितनी है, मान लो छः इंच की है, तो ये छः इंच की गोलाई, ठीक है। अब आप लोग एक सीधा सिंपल तरीका जानते हैं, जब भी छोटा आस्तीन हम बनाते हैं, यहाँ पे सबसे पहले तो डेढ़ इंच का आपको मार्जिन लेना है। और जैसा कि मैं बता रहा था कि जैसे हम छोटा आस्तीन बनाते हैं तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच तक का, तो आस्तीन का आर्म होल बिठाने का बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, जो आपकी गोलाई है उससे आपको एक इंच ऐड कर देना है और आपका आर्म होल वहाँ पे बैठ जाता है। लेकिन उसके लिए यहाँ पर एक चीज़ जो हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि आस्तीन का आर्म होल जब आप इस तरफ से नापेंगे ना तो ढाई इंच पे आपको लेना चाहिए, ये ऐसे, ये ढाई इंच पर।
और बड़ी आस्तीनों में तीन इंच पर इस तरह से इसको लेते हैं। अब यहीं पे मैं बात कर रहा था कि ये छः इंच का है तो यहाँ पे आप पौने सात या सात इंच पर इसका आर्म होल बिठा सकते हो। बिल्कुल सिंपल फार्मूला, या पौने इंच ऐड करो, एक इंच ऐड करो, आपका आर्म होल बैठ जाएगा। पौने इंच ऐड कर दो या एक इंच, इस चीज़ को ध्यान रखना। छोटा आस्तीन है तो, और बड़ा आस्तीन है तो मैंने एक स्टैंडर्ड तरीका भी बताया कैसे आप इसको निकालोगे, है ना, तो वो आप देख करके आसानी से सीख सकते हो। ये चीज़ है। अब जैसे गोलाई हम देते हैं आस्तीन की, तो ये यहाँ पर देखो, यहाँ से इस तरह से राउंड करना है आस्तीन का शेप, ये ऐसे। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखनी होती है फ्रेंड्स कटिंग करते वक्त। चीज़ें दिखने में काफ़ी आसान लगती हैं, लेकिन जब करोगे तो वो समझ में आता है कि कितनी मुश्किल है, क्या है। और कटिंग तो हर कोई कर लेगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट फिटिंग आनी चाहिए। फिटिंग जब आपकी अच्छी आएगी, फिनिशिंग जब आपकी अच्छी आएगी, तभी लोग आपकी तारीफ़ करेंगे और उसके लिए, उस तारीफ़ को पाने के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ता है, तो वो मेहनत आपको करना ही होगा। बाकी आस्तीन का कटिंग और इस paper cutting को आप कैसे करेंगे, इस वीडियो में मैंने पूरा आप लोगों के लिए एक्सप्लेन कर ही दिया। ये सामने का पल्ला थोड़ा सा आस्तीन का छांट देते हैं क्योंकि एक पल्ला आपका गहरा रहेगा, ये ऐसे। तो बस फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करूंगा आप सभी लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।